तो हलो आइन वेलकम अगें दोस्तों देखो वाइरफ वाले समझ चुके हैं एक खेल समझ चुके हैं कि अगर आपको बने रहना है अगर आपको ब्लोकबस्टर हिट देना है हजार कुरोन के उपर जाना है तो भाई साव हर दिन अप टू डेट रहना पड़ेगा जब तक की मूवी रिलीज नहीं हो जाती और कुछ एक दिन ही बचे इस मूवी को रिलीज होने के लिए और मैं कहरा हूँ ना बारा नोवेंबर को ये दिन हिस्टॉरिकल होने वाला है क्योंकि इस दिन दो जगे बाउम फूटेंगे एक तो सबके घर में बाउम फूट नहीं फूटने वाले हैं दूसा थेटर हाउस में जो सबसे बड़ा धमाका होगा बिगिस्ट लेवल गा धमाका मलब बालीवूड इतिहास में ऐसा धमाका सायथ कभी हुआ ना होगा पठान जवान एक हिसाब से इसके सामने छोटा सा रॉकेट लगेंगे ये जो बाउम फूटेगा ये जो तबाही होने वाली है बाई साब अमेजिंग होने वाली है क्योंकि ये लोग जबर्दस्त तरीके से काम कर रहे हैं अपनी तरब से कोई भी कमी नहीं छोड़ रहे है और यही एक मेकर्स की तरब से होना चाहिए कि अपनी तरब से कोई भी कमी ना छोड़े आज जो नया पोस्टर रिलीज करा है बाई आसम है देखो यहाँ पर पहले क्या होता था सलमान खान नो डाउट बिग फेस हैं इनके पास ऐसी स्टार्डम है ऐसी फैन फॉलविंग है जबर्दस दूसरा काट्रीना कैफ इनके पास भी जबर्दस्त फैन फॉलविंग है लेकिन विलेन को फेस बनाकर जो यह वायरफ वाले कर रहे हैं प्रोमोसन भाई यह चीज कहां से सीखा इनोंने पठान से सीखा पठान में क्या था सारुक खान को तो प्यार मिला ही मिला था लेकिन जॉन इबराहम को निगेटिव रोल बे एज विलेन लोगों ने इतना ज़्यादा पसंद किया हाला कि जॉन इबराहम की एक चीज वीकनेस के रूप में देखी जाती है कौन सी उनकी एक्टिंग और बस यस एक्सन वगएरा लुक वगएरा ओल आर अमेजिंग लेकिन इमरान हासमी ये बंदा यहाँ पर विलेन के रूप में वायरफ वाले इतना ज़्यादा बूस्ट क्यों कर रहे हैं एक हिसाब से इसको फेस बनाकर टाइगर तरी को लगातार आगे क्यों बढ़ा रहे हैं क्योंकि इमरान हासमी की जो एक्टिंग है जो इसकी वर्सिटैलिटी है जो इसका एक्टिंग का कीड़ा है इसको इतनी अच्छी तरीके से इन्होंने तो पहले यूतिलाइज करा होगा और इस चीज का ये लोग फाइदा उठाना चाह रहे हैं कहाँ पर अपनी मूबी में और चबरदस तरीके से देखो आज जो पोस्टर निकाला है बीच में बैठे पढ़े हैं भाई हाथ में पिश्टल ब्लेजर ब्लेजर डालके और नया जो लुक है भाई साइड में बैक साइड फेस करके कौन है सलमान खान एंक टीना का है फेस किसको बना रहे हैं इमरान हासमी को तो वही कह रहे है न भाई जब यह लोग समझ चुके हैं कि यह स्यार यहाँ पर हमें अगर आगे ले जाना है तो यह सिर्फ सलमान खान का नाम नहीं लगएगा इमरान हास्मी का भी नाम लगएगा फेस के रूप में, हीरो के रूप में सलमान खान नो डाउट बहुत सॉलिड फेस है बहुत दमदार करने वाला है लेकिन विलेन के रूप में जो ये हाईब सेट कर रहे है भाई मुवी में इन दोनों का जो परसनल कॉमबेट सीन होगा जो परसनल वार होगी यहां से हर रोज बूस्ट हो रहा है तो भाई ये चीज ना बहुत दमदार देखने को मिलने वाली है कब 12 नौवेंबर को तो नौवेंबर दूर नहीं है 12 नौवेंबर को होने वाली है तबाही और मनी सर्मा यार इनसे यो उमीद नी थी कि ये ऐसी मुवी खतरनाग वाली निकाल देंगे क्योंकि ट्रेलर में हमने देखा मूवी का पोटेंसल हाई है, बहुत ज़्यादा हाई है वाइर अफ में ये एक चीज बड़ी खतरनाक चल लिए, कॉंट्रोवर्सी चल रही है कि ये बैस्ट विलेन किसको बोलें इसको उपर से इस बंदे की एक्टिंग वो अलग लेवल का हिसाब फाड़ के जाएगी तो भाई जब ये बंड़ा ना पड़ी खतरनाक होने वाला है, विलेन के रूप में ये इतना हावी होने वाला है सल्मान खान पर मतलब विलेन डॉमिनेंट मूवी होने वाली है एक बार के लिए और सल्मान खान पर ये तूटने वाला है, बहुत बुरी तरीके से तूटने वाला है मूवी में तो टाइगर भाई क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे वो 12 नॉम्बर को पता चल जाएगा तो आप लोग को ये नया पोस्टर कैसा लगा भाई मुझे बहुत आसम लगा बहुत दमदार लगा क्योंकि यहां से सीधा सीधा पता चल लाए कि भाई होने वाला है कुछ खतरना कु सबरी से इंतजार कर रहा हूँ यह मोवी डेफिनेटली डेफिनेटली हजार क्रोन प्लस जानी ही जानी है आपकी क्या रहा है नीचे कुमेंटर के जुरू बदा के जाना मिलते के लिए वीडियो में जैहिंद